आज हम अमेरिकन दल प्रणाली की प्रमुख विशेषताओं का अध्ययन करेंगे। जैसा कि हम जानते हैं, राजनीतिक जो दल हैं, वो शासन के संचालन के लिए सहायक हैं। कोई भी प्रजातांत्रिक जो देश है, वो बिना राजनीतिक दलों के अपना सफल संचालन नहीं कर सकता। किंतु राजनीतिक जो दल हैं, उनके संबंध में अमेरिकी जो संविधान निर्माता हैं, उनका एक अलग ही दृष्टिकोण था। उनको ये भय था कि राजनीतिक जो दल हैं, वो जनता को विभिन्न वर्गों में विभाजित कर देंगे और आपस में उनमें द्वेष की भावना पैदा हो जाएगी। और इसी के परिणाम स्वरूप वो ये नहीं चाहते थे कि अमेरिका जो राष्ट्र है, जो कि प्रजातंत्र, जिसमें प्रजातंत्र की शुरुआत हुई थी, वो खतरे में पड़ जाए। इसलिए जो मेडिसन है, उन्होंने भी राजनीतिक जो दल हैं, उनकी काफ़ी आलोचना की है। प्रथम राष्ट्रपति जॉर्ज वाशिंगटन, उन्होंने अपने एक विदाई भाषण में जो राजनीतिक दल हैं, उनको लेकर के एक चेतावनी दी थी, जो इस प्रकार है। जॉर्ज वाशिंगटन है, उन्होंने ये कहा, दलगत विदेश, विद्वेष में सभी के लिए बुराई और हानि छिपी हुई है, अतः प्रत्येक बुद्धिमान व्यक्ति का यह सहज कर्तव्य है कि वह ऐसी भावनाओं का दमन करे और उनसे बचे। लेकिन हम ये जानते हैं, कोई भी देश जहाँ लोकतंत्र है और लोकतंत्र के सफल संचालन के लिए राजनीतिक दलों का होना आवश्यक है। इसी प्रकार अमेरिका में भी राजनीतिक दल हैं, रिपब्लिक और डेमोक्रेटिक राजनीतिक दल। 19वीं शताब्दी के मध्य में जैसे दास प्रथा की समाप्ति के प्रश्न को लेकर के दो विचारधाराएँ हुए उनका उदय होता है, जिनका प्रतिनिधित्व क्रमशः एक रिपब्लिकन और दूसरा डेमोक्रेट्स नामक दल करते हैं। यही दल अपने मूल नामों के साथ तभी से आज तक चले आ रहे हैं। इन दो के अतिरिक्त अन्य भी छोटे बड़े दल हैं, लेकिन उनका अस्तित्व नाममात्र का है। इन दलों की नीति और कार्यक्रम है वो समय समय पर परिवर्तित होते रहते हैं। अमेरिका में दोनों दल लगभग समान रूप से शक्तिशाली हैं और लोकमत कभी एक दल के पक्ष में तो कभी दूसरे दल के पक्ष में चला जाता है और ये धारणा चली आ रही है अब तक। उन्नीस सौ बावन से लेकर उन्नीस सौ बानवे तक की स्थिति का अध्ययन अगर हम करें तो ये कहा जा सकता है कि 1960 ईस्वी से लेके उन्नीस सौ अड़सठ और 1977 से 1980 के काल में राष्ट्रपति पद के लिए डेमोक्रेटिक जो पार्टी है उसका एक तरह से एकाधिकार रहा।
लेकिन सन 2000 और 2004 के राष्ट्रपति चुनाव में रिपब्लिकन पार्टी के जॉर्ज बुश राष्ट्रपति पद पर निर्वाचित हुए और इसके साथ ही कांग्रेस के दोनों सदनों में लगभग इस संपूर्ण काल में रिपब्लिकन जो पार्टी है उसका ही बहुमत रहा। उसके पश्चात की स्थिति को अगर हम देखें 2008 में इस वर्ष भी राष्ट्रपति पद के जो चुनाव हुए, उनमें डेमोक्रेटिक पार्टी के जो बराक ओबामा हैं, वो राष्ट्रपति पद पर निर्वाचित हुए और आज वर्तमान में ट्रंप हैं, वो राष्ट्रपति हैं अमेरिका के। अब हम अध्ययन करेंगे अमेरिकन जो दल प्रणाली है, उसकी प्रमुख विशेषताओं की। हम ये जानते हैं कि अमेरिका में दो दल हैं, रिपब्लिकन और डेमोक्रेटिक। अन्य भी दल हैं, लेकिन उनका जो अस्तित्व है वो नाममात्र का है। सबसे पहले जो दल की विशेषता है वह है दलों का संविधानोत्तर विकास। अमेरिका में दो राजनीतिक दलों के उद्भव और विकास से ये स्पष्ट हो जाता है कि ब्रिटेन की भांति अमेरिका की जो दलीय प्रणाली है वो किसी वैधानिक मान्यता से विकसित नहीं हुई है, बल्कि अमेरिकी संविधान निर्माता राजनीतिक जो दल हैं उनको भय और शंका की दृष्टि से देखते थे और एक तरह से उसके विरोधी थे। जैसा कि मैंने पूर्व में बताया कि प्रथम जो राष्ट्रपति हैं जॉर्ज वाशिंगटन, उन्होंने भी राजनीतिक दलों के बारे में अपनी विदाई के वक्त एक चेतावनी आम जनता को दी थी। अमेरिकी संविधान राजनीतिक दलों के विषय में मौन रहा है, किंतु जनतांत्रिक जो व्यवस्था का संचालन राजनीतिक दलों के बिना संभव नहीं है। इसलिए अमेरिका में वाशिंगटन के शासनकाल के अंत में ही राजनीतिक दल हैं वो एक तरह से राष्ट्रीय मंच पर प्रकट हो गए थे और तभी से लेकर के अब तक अमेरिकी राजनीति का संचालन कर रहे हैं ये दल। अगली जो विशेषता है वह है द्विदलीय पद्धति। अमेरिका में दो प्रमुख दल हैं। इन दो राजनीतिक दलों के नाम बदलते रहे हैं, किंतु द्विदलीय पद्धति का अस्तित्व हमेशा बना रहता है। अमेरिका में द्विदलीय पद्धति शत प्रतिशत रूप से विद्यमान है। इसका यही प्रमाण है कि प्रतिनिधि सभा, सीनेट या राज्यों के जो गवर्नर पद, इनमें से किसी में भी इन दो के अतिरिक्त अन्य किसी दल का प्रतिनिधित्व प्राप्त नहीं होता है। समय समय पर तीसरे दल भी उत्पन्न हुए हैं, लेकिन उनको इतनी सफलता नहीं मिल पाती है। तो हम ये देखते हैं कि अमेरिका में मुख्य रूप से द्विदलीय पद्धति है वह संचालित है।
वर्तमान में बहुत से छोटे छोटे दल हैं, वो उभर करके सामने आए हैं। जैसे कि अगर हम बात करें, कृषक जो वर्ग है, उन्होंने अपनी जो असंतोष है या अपने अधिकारों को प्राप्त करने के लिए ग्रीन बैंक दल भी बनाया है और जो श्रमिक हैं, वो अपनी स्थिति में सुधार करना चाहते हैं। इसके लिए लेबर रिफॉर्म है, उनकी, उस दल की भी स्थापना की है। इस प्रकार डेमोक्रेटिक डेमोक्रेटिक पार्टी के वाम पक्ष के रूप में पॉपुलिस्ट पार्टी और रिपब्लिकन पार्टी के वाम पक्ष के रूप में प्रोग्रेसिव पार्टी का भी उदय हुआ। तो हम ये देखते हैं कि मुख्य जो भूमिका है वह अमेरिका में सिर्फ़ दो ही दलों की है। और जो द्विदलीय जो प्रणाली है उसके उदय के पीछे भी जो मुख्य कारण है वह ये है कि वहाँ जो द्विदलीय प्रणाली के जो उदय का जो कारण है वह सर्वप्रथम पूर्व परंपरा और अनुभव रहे हैं। अमेरिका जो वासी हैं उन्होंने अपना राजनीतिक जो जीवन है वो एक तरह से जो ब्रिटिश जो परंपराएँ हैं वहाँ से प्रारंभ किया था और ब्रिटेन द्विदलीय पद्धति का स्थान रहा है। इस प्रकार अगर हम बात करें कि आज जो अमेरिका में जो द्विदलीय पद्धति है वो एक तरह से ब्रिटेन की परंपराओं से प्रभावित रही है। अगली जो विशेषता है वह है विचारधारा संबंधी आधारभूत अंतरों का अभाव। अमेरिका में जब राजनीतिक दलों का उदय हुआ, उस समय उनमें कुछ मूलभूत प्रश्नों पर मतभेद थे, किंतु धीरे धीरे जो ये दल हैं, समय के अनुसार अपने जो विचारधाराएँ हैं, अपने जो मूल्य हैं, अपनी जो नीतियाँ हैं, ये ये बदलती रहती हैं और एक तरह से ऐसे लगने लग गया कि जो दोनों जो दल हैं, उनकी जो नीतियाँ हैं, उनमें कोई विशेष अंतर या मौलिक मतभेद नहीं रहे हैं। विदेश नीति के क्षेत्र में दोनों जो दल हैं, वो एक तरह से सहमत हो जाते हैं और इस क्षेत्र में दोनों दलों के बीच एकमतता भी दिखाई देती है फॉरेन पॉलिसी के संबंध में। और अगर हम बात करें आंतरिक क्षेत्र की तो आंतरिक क्षेत्र में दोनों जो दल हैं, वो पूंजीवादी व्यवस्था है, उसको बनाए रखने के लिए सहमत हैं। यहाँ जो एक विचारक हैं लास्की, वो ये कहते हैं कि कोई मापदंड नहीं है जिसके आधार पर हम ये निश्चित कर सकें कि रिपब्लिकन तथा डेमोक्रेटिक दलों के अलग अलग स्थायी विचार क्या हैं। कहने का अभिप्राय ये हो गया कि देखने को तो अमेरिका में दो राजनीतिक दल हैं, रिपब्लिकन और डेमोक्रेटिक, लेकिन धीरे धीरे अब वर्तमान में ये लग रहा है कि जो दोनों दल हैं, अगर विदेशी, विदेश नीति के बारे में बात करें तो उनकी जो नीतियाँ हैं वो एक जैसी हैं, और अगर आंतरिक नीति की बात में, नीति के बारे में बात करें तो वहाँ भी वो दोनों पूंजीवादी जो व्यवस्था है उसको बनाए रखने के लिए ही समर पक्षधर हैं।
अगली जो विशेषता है वह है दलों का स्थिर संगठन। अमेरिकी राजनीतिक दल सदस्यता या हम बात करें दलीय अनुशासन की दृष्टि से तो वहाँ कोई बहुत ज़्यादा कड़े नियम नहीं है इसके लिए। अमेरिकी राजनीतिक दलों में सदस्यों की भर्ती की न तो कोई निश्चित प्रक्रिया होती है और न ही राजनीतिक दलों के सदस्य सदैव दलीय अनुशासन में बंधे रहते हैं, जिस प्रकार की भारत में बंधे रहते हैं। अनेक बार एक विशेष राजनीतिक दल के टिकट पर चुने गए प्रतिनिधि अपने दलीय नेता के आदेश पर मतदान करने की बजाय विभिन्न हितों या फिर हम ये कह सकते हैं कि चुनाव क्षेत्र के मतदाताओं को खुश करने के लिए भी मतदान कर देते हैं। यहाँ जो राजनीतिक दल हैं, उनमें दलीय जो अनुशासन है, वो ज़्यादा नहीं पाया जाता। अमेरिकी राजनीतिक दल विभिन्न राजनीतिक विचारधारा वाले व्यक्तियों के ढीले ढाले एक तरह से संगठन होते हैं और उनमें विचारधारा संबंधी एकमतता तथा अगर हम यूँ कहें कि कठोर जो दलीय अनुशासन है, उसका सदैव अभाव पाया जाता है। अगली जो राजनीतिक दलों की विशेषता है, वह है दबाव गुटों का प्रभाव। अमेरिका में राजनीतिक दल दो हैं, लेकिन जो दबाव गुट हैं, चाहे वो किसानों से संबंधित हो या कृषकों से संबंधित हो या पर्यावरण से संबंधित हो, ये जो प्रेशर ग्रुप हैं, ये राजनीतिक दलों पर हमेशा दबाव बना के रखते हैं और अपने हितों की पूर्ति के लिए कानून भी उनसे बनवाते रहते हैं। अगली जो विशेषता है, वह है लाभ प्रदान करने या लूट पद्धति जिसको कहा जाता है, जो कि अमेरिकन जो वहाँ की प्रमुख एक विशेषता भी मानी जाती है लूट पद्धति। अमेरिका में दलीय पद्धति से संबंधित ही एक परंपरा लूट प्रणाली या लाभ देने की एक पद्धति है, जिसका अभिप्राय ये माना जाता है कि राष्ट्रपति के चुनाव में विजयी दल को अधिकार प्राप्त है कि वह पहले से कार्य कर रहे नागरिक सेवा के जो पदाधिकारी हैं, उनको पदों पर रखे या अपने समर्थकों की नियुक्ति कर दे। छोटे पैमाने पर तो लाभ प्रदान करने की प्रणाली प्रारंभ से प्रचलित थी, लेकिन अगर हम बात करें बड़े पैमाने पर तो अठारह सौ अट्ठाईस में एंड्रयू जैक्सन ने इसे बड़े पैमाने पर अपनाया और यह अमेरिकी राष्ट्रीय सरकार का एक तरह से आधार बन गई, अर्थात विशेषता बन गई है। राष्ट्रपति जैक्सन ने अपने कार्यकाल के प्रथम वर्ष में ही 700 अधिकारियों और कर्मचारियों को पद से हटा दिया और उनके स्थान पर जो जिनको वो पसंद करते थे, जो उसके समर्थक थे, उनको नियुक्त कर दिया था। दलीय आधार पर लाभ प्रदान करने की ये प्रणाली बढ़ती चलेगी और राष्ट्रपति ग्रांट के समय तक उसने सभी सीमाएँ पार कर ली। कुछ व्यक्तियों द्वारा इस प्रणाली का समर्थन भी किया गया, लेकिन जिनको पदों से हटा दिया गया वो इसके विरोधी भी हुए। किंतु वास्तव में ऐसा कहना सही नहीं है। व्यवहार में लूट की प्रणाली ने नागरिक सेवाओं को भ्रष्ट करने का कार्य किया है और इसे प्रशासनिक कार्य कुशलता को एक तरह से आघात पहुँचा है। तो हम ये कह सकते हैं कि अमेरिका में जो लूट पद्धति है वो एक तरह से राजनीतिक दलों के लिए अच्छी नहीं है, क्योंकि इससे एक तरह से जो चाहे वो प्रशासनिक अकुशलता हो उसको बढ़ावा मिलता है और एक विरोध की भावना जनता में पैदा हो जाती है।
और तो हम ये देखते हैं कि अमेरिका में मुख्य रूप से दो ही दल हैं, रिपब्लिकन और डेमोक्रेटिक पार्टी। अमेरिका के जो चाहे वो संविधान निर्माता हो या वहाँ के जो लोग हो, प्रारंभ में उनकी यही सोच थी कि जो दलीय व्यवस्था है वह एक तरह से लोगों में भय, शंका और द्वेष को बढ़ावा देगी। लेकिन किसी भी देश की शासन व्यवस्था को संचालित करने के लिए और लोकतां लोकतांत्रिक जो व्यवस्था है उसका सफल संचालन के लिए राजनीतिक दलों का होना अति आवश्यक है। धन्यवाद।